किस्सा मुख्यमंत्री का सीरीज की पहली कड़ी में हमने आपको बताया था कि राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री को हटाकर पंडित नेहरू ने एक ऐसे शख्स को राज्य का मुख्यमंत्री बना दिया जो मूलतः कर्नाटक का रहने वाला था। राजस्थान की राजनीति का ये इकलौता उदाहरण है जब राज्य में सत्ता की बागडोर किसी दक्षिण भारतीय शख्स ने संभाली थी। हम बात कर रहे हैं राजस्थान के दूसरे मुख्यमंत्री कदांबी शेषाटार वेंकटाचार की, जो CS वेंकटाचार के नाम से ज्यादा मशहूर हुए। आइए जानते हैं वेंकटाचार राजस्थान के मुख्यमंत्री आखिर क्यों बनाए गए। राजस्थान से पहले सी आर वेंकटाचार्य प्रयागराज में कमिश्नर थे। यहां उनकी मुलाकात पंडित नेहरू से हुई थी। हीरालाल शास्त्री के बाद अगले मुख्यमंत्री के तौर पर जयनारायण व्यास का नाम सबसे आगे था, लेकिन पंडित नेहरू के खास रफ़ी अहमद किदवई ने उनका विरोध कर दिया। किदवई का कहना था कि व्यास जी ग्रुप किदवई का कहना था कि व्यास जी ग्रुप ठीक नहीं है, अगर वो सीएम बने तो अपने लोगों को मंत्री बनाएंगे, ये लोग मंत्री बनकर करप्शन करेंगे। अब किदवई की आपत्ति को नेहरू दरकिनार नहीं कर सके। फिर एक नए नाम की तलाश की गई और इस तलाश को पूरा करने तक अंतरिम व्यवस्था के लिए सी आर वेंकटाचार का नाम सुझाया गया और फिर civil service officer C R Venkatachar 6 जनवरी 1951 को राजस्थान के मुख्यमंत्री बनाए गए। नए मुख्यमंत्री की तलाश पूरी होने में करीबन तीन महीने का वक्त लगा। तब तक वेंकटाचार्य सीएम पद संभालते रहे। CS वेंकटाचार का नाम राजस्थान के दूसरे मुख्यमंत्री के रूप में दर्ज है। वो कुल 110 दिन सीएम की कुर्सी पर थे और सी आर वेंकटाचार्य ने राजस्थान के लिहाज से जो सबसे बड़ा काम किया वो था जोधपुर का पाकिस्तान के साथ विलय जो होने वाला था उसे रोकना। ये सी वेंकटाचार्य ही थे जिन्होंने जोधपुर के महाराजा हनुवंत सिंह और मोहम्मद अली जिन्ना की जोधपुर को पाकिस्तान में मिलाने की साजिश का भांडाफोड़ किया था, जिस पर कार्रवाई करते हुए सरदार पटेल ने हनुवंत सिंह को समझा बुझाकर जोधपुर का भारत में विलय करवाया।